kim kardashian जैसे दिखने के चक्कर में मॉडल ने खर्च कर डाले 5 करोड़। 40 सर्जरियों के बाद तबाह हुआ चेहरा, अब 95 लाख रुपए खर्च बनना चाहती हैं पहले जैसा। दुनिया में कई लोग ऐसे हैं जो अपने फेवरेट स्टार जैसा दिखना चाहते हैं। कुछ अपने फेवरेट स्टार्स जैसा हेयर लुक अपनाते हैं तो कुछ अपने पसंदीदा सितारे जैसे ही कपड़े पहनना पसंद करते हैं। लेकिन कुछ लोग होते हैं अपने फेवरेट स्टार के लिए क्रेजी, इतने क्रेजी कि ना सिर्फ करोड़ों रुपए खर्च करने के लिए तैयार रहते हैं बल्कि चेहरे के साथ भी छेड़छाड़ करवा लेते हैं और फिर जो परिणाम होता है वो भयानक होता है। कुछ ऐसा ही हुआ ब्राजीलियन मॉडल जेनिफर पैम्पलोना के साथ। 29 साल की ये ब्राजीलियन मॉडल इन दिनों अपने कॉस्मेटिक सर्जरीज की वजह से सुर्खियों में है। रिपोर्ट्स के मुताबिक जेनिफर पैम्पलोना ने popular star model Kim Kardashian जैसी दिखने के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर डाले और जब ट्रांसफॉर्मेशन से मन भर गया तो अपनी पुरानी सूरत पाने के लिए 95 लाख से ऊपर का खर्चा कर डाला। लेकिन इस चक्कर में उन्हें बेइंतहा दर्द और तकरीबन 40 सर्जरी से गुजरना पड़ा, यहां तक कि उनका चेहरा भी तबाह हो गया। अब अपनी ये दर्द भरी दास्तान ब्राजीलियन मॉडल ने खुद एक इंटरव्यू में सुनाई है। गौरतलब है कि 29 साल की जेनिफर पर kim kardashian की तरह दिखने का भूत ऐसा सवार हुआ कि वो 12 साल तक एक के बाद एक सर्जरीज करवाती रहीं। पैम्पलोना ने अपनी पहली कॉस्मेटिक सर्जरी 17 साल की उम्र में साल 2010 में करवाई थी। तब वो महज 17 साल की थी। बीते 12 साल में वो 40 से ज्यादा सर्जरी पर 4,77,65,580 करोड़ रुपए खर्च कर चुकी हैं। लेकिन इसके बाद वो अपने इस लुक से भी ज्यादा वक्त तक खुश नहीं रह पाई, क्योंकि kim kardashian जैसी दिखने के चक्कर में वो अपनी पहचान ही खत्म कर बैठी। इस बारे में बात करते हुए जेनिफर ने कहा कि लोग मुझे kardashian कहते थे और वो परेशान करने लगा। मैंने काम किया, पढ़ाई की और मैं एक बिजनेस वुमेन थी। मैंने ये सभी काम किए थे और ये सभी उपलब्धियां मेरे निजी जीवन में थी, लेकिन मुझे केवल इसलिए पहचाना जा रहा था क्योंकि मैं kardashian की तरह दिखती थी। इसके बाद जेनिफर ने अपने पुराने लुक को वापस पाने के लिए एक और सर्जरी का सहारा लिया, जिसमें उन्होंने 95,56,500 रुपए खर्च किए। हालांकि उनका ये फैसला काफी दर्दनाक रहा। इस बारे में बात करते हुए पैम्पलोना ने बताया कि सर्जरी के दौरान उन्हें कई जटिलताओं का सामना करना पड़ा। इन्फेक्शन की वजह से 3 दिनों तक मेरे गालों से खून बह रहा था। मुझे लगा था कि मैं मर रही थी। मैं सोच रही थी कि आखिर मैंने अपनी जिंदगी के साथ क्या किया है। और अब जेनिफर की ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर जबरदस्त वायरल हो रही हैं। वैसे बता दें कि हॉलीवुड एक्ट्रेस एंजेलिना जॉली की भी एक फैन उन्हीं की तरह दिखने के चक्कर में 50 से ज्यादा प्लास्टिक सर्जरीज करवा चुकी है। इस चक्कर में मोहतरमा ने अपना हुलिया बुरी तरह से बिगाड़ लिया है और अब उन्हें ज़ॉम्बी एंजेलिना जॉली कहा जाता है। Bureau report, E24।